Hello friends, SONI BOUTIQUE में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम करेंगे बेल्ट ब्लाउज़ की कटिंग। जो इसमें बाजू हम जो बनाएँगे वो एल्बो साइज़ का बनाएँगे, यानी कोहनी तक का बनाएँगे और पीछे का गला जो है वो डिज़ाइन है। तो ये हमारा मेन फैब्रिक है, तो हम पहले अस्तर कट करेंगे। तो सबसे पहले हम अस्तर को फोल्ड कर लेंगे। तो यहाँ से देखिए, इसको हमने डबल फोल्ड में बिछा लिया है। बंद साइड अपनी साइड को रखा है और ओपन साइड आगे की साइड को रखा है। अब हम सबसे पहले यहाँ पे सीधा निशान ले लेंगे। तो ये हम चेस्ट साइज अड़तीस इंच का बना रहे हैं। आप मेजरमेंट स्क्रीन पे देख सकती हैं। अब यहाँ से हम अपनी लंबाई लेंगे। तो लंबाई हमें यहाँ पे साढ़े चौदह इंच तैयार करना है हमें। तो हम साढ़े पंद्रह इंच पे निशान लगाएँगे, एक इंच बढ़ा के लेंगे जो हमारा सिलाई मार्जिन जाएगा। अब इस निशान को सीधा कर लेंगे। अब पीछे का गला हमारा डीप है। पीछे का गला हमें साढ़े दस इंच ओपन करना है और काफ़ी ब्रॉड गला बनाना है, डिज़ाइन गला बनाना है। तो हम यहाँ पे शोल्डर पाँच इंच का रखेंगे। तो पाँच इंच का हम यहाँ पे निशान लगा लेंगे। गला हमारा ज़्यादा ओपन होगा तो इसलिए हम शोल्डर अपना पाँच इंच पे लगाएंगे। अब यहाँ से हम आर्म होल रखेंगे साढ़े पाँच इंच पे। एक निशान यहाँ से भी हम पाँच इंच पे लगा लेंगे। फ्रेंड, जब गला हमारा काफ़ी डीप होता है तो आर्म होल की कटिंग अलग तरीके से होती है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा हम इस आर्म होल को कैसे कट करेंगे। अब यहाँ से हम एक इंच की दूरी पे अपनी गुलाई लेंगे। अभी हमें गुलाई ये फाइनल नहीं है, हम एक बार और इस गुलाई को लेंगे। तो सब पहले हम ऐसे ही एक निशान एक इंच की दूरी से लगा लेते हैं। अब यहाँ से हम अपना चेस्ट का लगा लेंगे साढ़े नौ इंच पे। अड़तीस का चौथा भाग साढ़े नौ इंच हुआ और डेढ़ इंच अपना सिलाई मार्जिन रख लेंगे। सेम निशान वही हम नीचे की साइड भी लगाएंगे, साढ़े नौ इंच और एक डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन का। अब इन दोनों निशानों को भी मिला लेंगे और ये अपनी सिलाई मार्जिन रख लेंगे। तो यहाँ से ये सीधा निशान लगा लेते हैं। अब हम अपना आर्म होल पे गुलाई दे देते हैं। तो यहाँ से ऐसे हमें गोल शेप करना है। अभी हम आर्म होल एक बार और नापेंगे जब हम अपने गले का नाप ले लेंगे। अब यहाँ से हम अपनी सिलाई मार्जिन छोड़ेंगे और ये देखिए हम अपना आर्म होल देख लेते हैं। तो हमें आर्म होल आठ इंच साढ़े आठ इंच आ रहा है। यहाँ पे हम आधा इंच और कम करेंगे, हमें आर्म होल आठ इंच का रखना है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अपना शोल्डर लेंगे तो शोल्डर हम तीन इंच का रखेंगे और दो इंच बच रहा है तो दो इंच का हम गला तैयार करेंगे। अब यहाँ से नीचे से हमारा गला ओपन हो रहा है साढ़े दस इंच, तो हमें ग्यारह इंच पे निशान लगाएंगे, आधा इंच हमारा सिलाई मार्जिन जाएगा।
अब यहाँ से हम साढ़े तीन इंच की दूरी से फैलाव देंगे इसका। यहाँ पे हम साढ़े तीन इंच फैलाव देंगे गले का और इन दोनों निशानों को मिला लेंगे। अब हम अपने गले का शेप ले लेते हैं। अब आर्म होल भी हमें नापना है तो यह हम ना पहले आर्म होल देख लेते हैं। तो यहाँ से हमारा तीन इंच हो रहा है तो हम यहाँ से भी तीन इंच पे निशान लगाएँगे। तो ये देखिए हमारा तीन इंच थोड़ा सा बढ़ के आ रहा है तो यहाँ पे निशान लगाएँगे। अब यहाँ से हमें अपनी गोलाई लेनी है। तो जब हमारा गला काफ़ी डीप होता है तो हम आर्म होल को नीचे की साइड से भी एक बार हमें नाप लेना होता है। अब हम अपना आर्म होल हमारा हो गया है, अब हम अपना आर्म होल फिर से नाप के देखेंगे। अब यहाँ से देखिए तीन इंच है तो यहाँ से भी हमें तीन इंच की दूरी लेनी होगी। और यहाँ से हमारा साढ़े तीन इंच का गैप आ रहा है। अब हम इस वाले लाइन पे अपनी कटिंग करेंगे। अब हम अपने गले का शेप ले लेते हैं। तो आप अगर और भी कोई गला डिज़ाइन करना चाहती हैं तो आप कर सकती हैं। तो हमारा गला कुछ इस शेप का आएगा। अब यहाँ से हम अपना डॉट पॉइंट लगाएंगे। तो यहाँ से हमें दस इंच तैयार करना है तो साढ़े दस इंच पे हम निशान लगाएंगे। आधा इंच हमारा सिलाई मार्जिन जाएगा। अब यहाँ से हम चार इंच की दूरी लेंगे। गला हमारा जिस जिस हिसाब से होता है तो इसी हिसाब से हम इसकी दूरी भी ले लेते हैं। तो गला हमारा चौड़ा है,
चार इंच की दूरी ले लेंगे। ये हम गले के हिसाब से ही इसकी दूरी रखते हैं। अगर गला काफ़ी ओपन है तो चार इंच, साढ़े तीन इंच, साढ़े चार इंच भी कर सकते हैं। तो यहाँ से हमने चार इंच की दूरी पे निशान लगा लिया है। अब यहाँ पे हम आधा आधा इंच का सिलाई मार्जिन रखेंगे और इस निशान को यहाँ से तिरछा मिला लेंगे। यहाँ पे हमारा एक इंच मैनेज होगा, दोनों डक डॉट में दो इंच मैनेज हो जाएगा। अब यहाँ से हम अपना आर्म होल देख लेते हैं। तो ये देखिए हमारा आर्म होल आठ इंच पे तैयार आ जाएगा। तो ये हमारे सभी निशान लग चुके हैं। चलिए हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। गले की कटिंग हम नहीं करेंगे, गले की कटिंग हम पेस्टिंग पेपर पे करेंगे।
अब यहाँ से भी इसको कट करके यहाँ पे छोटे छोटे कट लगा लेंगे। तो ये हमारी कटिंग कंप्लीट होती है। अब हम फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे। तो फ्रंट पार्ट की कटिंग के लिए अब ये जो हमारा कपड़ा है, अस्तर है, उसको हम एक इंच बढ़ा के फोल्ड करेंगे। अब यहाँ से इसको, यहाँ से देखिए एक इंच हम यहाँ से बढ़ा लेंगे और इसको डबल फोल्ड में अच्छी तरह से सेट कर लेंगे।
अब यहाँ से पहले हम एक सीधा निशान ले लेंगे। तो यहाँ से हम पहले सीधा कर लेते हैं कपड़े को और अपनी लोअर वेस्ट निकालेंगे। तो लोअर वेस्ट हम तेरह इंच तैयार करेंगे तो हम चौदह इंच पे निशान लगाएँगे। एक इंच हम बढ़ा के लेंगे जो हमारी सिलाई मार्जिन होगी। आधा इंच ऊपर की साइड और आधा इंच नीचे की साइड। अब हम अपना शोल्डर रखेंगे तो सेम हमने बैक पार्ट में जो निशान लगाया है सेम वही निशान हमें फ्रंट पार्ट में भी लेना है। तो पाँच इंच पे अपना शोल्डर रखेंगे, आर्म होल हम रखेंगे साढ़े पाँच इंच पे और एक निशान यहाँ से भी हम पाँच इंच पे लगाएँगे। अब इन सभी निशानों को सीधा कर लेंगे। फ्रंट बनने के बाद ये बहुत ही अच्छी इसकी फिटिंग आई है, तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा अगर आप भी अड़तीस इंच का बेल्ट ब्लाउज बनाना चाहती हैं। अब यहाँ पे देखिए हम आधा इंच अंदर की साइड डाउन करते हैं, लेकिन हम इसमें अपना अंदर आधा इंच डाउन नहीं करेंगे क्योंकि ये हमारा शोल्डर काफ़ी पतला है, पाँच इंच चौड़ा हमने इसमें शोल्डर रखा है, तो यहाँ पे हमें डाउन नहीं करना है। अब यहाँ से हम तीन इंच का अपना शोल्डर रखेंगे और आगे की गहराई जो है वो छः इंच गला ओपन होगा, तो यहाँ से हम साढ़े छः इंच पे निशान लगाएंगे। अब इसको, इसका फैलाव देंगे तो यहाँ से हम पौने तीन इंच का फैलाव देंगे, अढ़ाई इंच का हमारा गला तैयार होगा और पौना इंच हमारा हुकाई की पट्टी में अटैच हो जाएगा। तो ये हमारा गला अढ़ाई इंच पे तैयार आएगा। अब यहाँ से हम अपना शेप ले लेते हैं। अब ये देखिए ये हमारा यहाँ पे काफ़ी पतला सा आ गया है, तो इसकी वजह से हम यहाँ पे डाउन नहीं करना है हमें। अब हम यहाँ पे गुलाई कैसे लेंगे, तो हमने बैक पार्ट में एक इंच की दूरी पे अपनी गुलाई ली है, तो इस वाले पार्ट में हम पौने एक इंच की दूरी से अपनी गुलाई लेंगे। तो यहाँ से हम देखिए, यहाँ से हम पौने एक इंच की दूरी पे इस पे निशान लगा के और इसकी गुलाई देंगे।
तो ये हमारा शेप आ जाएगा गहराई के साथ। तो यहाँ से हम ऐसे इसको गोल शेप दे देते हैं।
अब यहाँ से हम अपने चेस्ट का लगाएँगे तो चेस्ट का हम साढ़े नौ इंच पे लगाएँगे। चौथा भाग एक इंच अपने डॉट के लिए रखेंगे और डेढ़ इंच अपना सिलाई मार्जिन रखेंगे। तो ये हमारा जो लाइन है, ये हमारा मेन लाइन है। अब यहाँ से साढ़े नौ इंच पे निशान लगाएँगे, एक इंच डॉट का और डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन का। सेम वही निशान लगाएँगे और इन दोनों निशानों को आपस में मिला लेंगे। अब यहाँ से अपनी सिलाई मार्जिन छोड़ेंगे। अब यहाँ से अपना टक्स देख लेंगे। तो टक्स पॉइंट हम यहाँ पे पीछे वाले पार्ट में साढ़े दस इंच पे लगाया है। तो फ्रंट पार्ट में हम आधा इंच डाउन करते हुए ग्यारह इंच पे लगाएँगे। अब यहाँ से हम पौने चार इंच की दूरी पे अपना इसकी पौने चार इंच पे दूरी रखेंगे। पौना इंच हमारा सिलाई मार्जिन चला जाएगा हुकाई में और साढ़े तीन इंच पे तैयार हो जाएगा। अब यहाँ से जो दूरी लेंगे वो हम पौने दो इंच की दूरी पर रखेंगे। अब यहाँ से हम पौने तीन इंच पे लगाएँगे और यहाँ से भी हम पौने दो इंच पे लगा लेंगे। इन निशानों को सीधा कर लेंगे, इस लाइन को इस साइड में मिला लेंगे और इस वाले साइड को हम आर्म होल की साइड ले लेंगे। तो ये हमारे सभी डॉट लग चुके हैं। अब हम अपनी सिलाई मार्जिन देखेंगे। तो यहाँ से हम इस निशान को भी सीधा कर लेते हैं। अब यहाँ पे हम एक एक इंच का डॉट लगाएँगे। तो एक इंच इस साइड से और एक इंच इस साइड से, दोनों साइड से हम एक एक इंच का डॉट पॉइंट लेंगे और इन सभी डॉट पे आधा आधा इंच का सिलाई मार्जिन देंगे। अब इन निशानों को यहाँ से ऐसे तिरछा मिला लेंगे। ऐसे ही हमें सभी डॉट को तैयार कर लेना है।
friends, video पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेके आऊँ तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे।
अब यहाँ से हम आधा इंच ऊपर की साइड लेंगे। तो यहाँ से हमें आधा इंच ऊपर लेना है और इस डॉट तक इसको तिरछा मिला लेना है। तो ये हमारे सभी निशान लग चुके हैं। चलिए हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। फ्रंट बनने के बाद ही बहुत ही बढ़िया इसका फिटिंग आया है। तो अगर आप भी अड़तीस इंच का बेल्ट ब्लाउज बनाना चाहती हैं तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। अब यहाँ से हम अच्छी तरह से इसकी गुलाई ले लेते हैं। तो ये हमारी कटिंग कंप्लीट होती है। हम यहाँ पे सभी डॉट पे छोटे छोटे कट लगा लेंगे। अब सेम यही डॉट हम दूसरे पार्ट में भी यहाँ पे लगा लेंगे।
अब हम आस्तीन की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे ये कपड़ा हमारा कम है तो हम दूसरे अस्तर में से कट करेंगे। अब यहाँ से पहले हम अपना बेल्ट निकाल लेते हैं। तो ये जो हमारा नीचे का पार्ट बचा था, हम उसी को अपने बेल्ट में बना लेंगे। अगर आप अलग फैब्रिक से बनाना चाहती हैं तो आप यहाँ से साढ़े तीन इंच पे निशान लगा लें और इस साइड से हम तीन इंच का निशान लगाएँगे। अब यहाँ से जो हमारी दूरी है, यहाँ से हम एक इंच कम कर लेंगे। तो साढ़े दस इंच पे अपना बेल्ट रखेंगे। तो यहाँ से जो हमारा नीचे कपड़ा बचा था तो वो हमारा बेल्ट के बराबर है तो हम यहीं से बेल्ट निकाल लेते हैं। अगर आप अलग से निकालना चाहती हैं तो आप अलग से भी निकाल सकती हैं। अब यहाँ से देखिए, ये हमारा क्रॉस है तो हम यहाँ पे क्रॉस नहीं देंगे, यही क्रॉस हमारा बेल्ट में, ब्लाउज़ में अटैच हो जाएगा। अगर आप अलग फैब्रिक से बनाती हैं तो यहाँ से इन दोनों पॉइंटों को यहाँ से देखिए, इस साइड से हम तीन इंच और इस साइड से साढ़े तीन इंच निशान लेके और दोनों निशानों को मिला लीजिएगा और इसको कट कर लेना है।
तो ये हमारी कटिंग कंप्लीट होती है। अब इसको भी हम साइड में रखते हैं और अपने, अब इससे हम इस वाले फैब्रिक से हम अपने गले की पट्टी निकाल लेंगे और इस वाले फैब्रिक में हम अपनी आस्तीन कट करेंगे। तो यहाँ से ऐसे हम डबल फोल्ड कर लेंगे। तो हम दोनों आस्तीन को अलग अलग कट करेंगे। अब यहाँ से हम सीधा निशान ले लेंगे और अपनी लंबाई लेंगे। तो लंबाई हम यहाँ से ग्यारह इंच तैयार करना है तो हम बारह इंच पे निशान लगाएँगे। एक निशान यहाँ से भी लगाएँगे और इन दोनों निशानों को सीधा कर लेंगे। अब यहाँ से जो हमारा इसे डाउन करेंगे वो हम चार इंच की दूरी पे करेंगे। हमें नीचे की साइड चार इंच डाउन करना है। और यहाँ से हमारा आर्म होल आठ इंच का है तो यहाँ से हम ऐसे तिरछा इंची टेप को तिरछा रखेंगे और आठ इंच पे निशान लगा लेंगे और इस निशान को इस निशान से मिला लेंगे। तो ऐसे हमें तिरछा निशान ले लेना है। अब हम आगे की गोलाई देखेंगे। अब यहाँ से हम अपना सिलाई मार्जिन पहले रख लेंगे। तो हमने डेढ़ इंच का हमने ब्लाउज़ वाले पार्ट में डेढ़ इंच का सिलाई मार्जिन रखा है तो सेम इतना ही हम इसमें भी सिलाई मार्जिन रखेंगे। अब यहाँ से हम अपनी गोलाई लेंगे तो गोलाई हम पाँच इंच का तैयार करना है तो हम इसमें पौना इंच बढ़ा के लेंगे। तो पाँच इंच है तो पौना इंच इसमें हम बढ़ा लेंगे।
यहाँ से हम पौने पाँच इंच पे निशान लगाएँगे और यहाँ से डेढ़ इंच का सिलाई मार्जिन रखेंगे और इन दोनों निशानों को सीधा कर लेंगे और इस निशान को इससे मिला लेंगे। अब यहाँ से हम आधा इंच आगे की साइड करते हुए अपनी गोलाई ले लेंगे और अंदर की साइड भी आधा इंच डाउन करते हुए इसकी गहराई ले लेंगे। तो ये हमारे निशान लग चुके हैं। आप चाहें तो इंची टेप से भी ऐसे आधा आधा इंच निशान लगा के और कट कर सकती हैं। तो ये हमारे निशान कंप्लीट हो गए हैं। हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो ये हमारी एक आस्तीन की कटिंग हो गई है। हम यहाँ से अब दूसरे आस्तीन को भी पहले कट कर लेते हैं, फिर अपनी गहराई लेंगे। तो यहाँ से हम सेम अच्छी तरह से सेट करते हुए इसको भी कट करके निकाल लेते हैं। अब हम इन दो पार्ट को लेंगे और इन दोनों को आपस में मिलाते हुए अच्छी तरह से सेट कर लेंगे और इसकी गहराई ले लेंगे। तो ये हमारी आस्तीन की भी कटिंग हो चुकी है। अब यहाँ से ऐसे फोल्ड करके और यहाँ पे ऐसे सीधा निशान ले लेंगे और अपनी हुक का हुक के लिए पट्टी निकाल लेंगे। अब यहाँ पे हम अपना तिरछी पट्टी निकाल लेंगे। अब यहाँ पे ये देखिए, ये हमारा जो डिज़ाइन है वो नीचे की साइड है, तो इसके लिए हम पहले इस बॉर्डर को कट कर लेंगे ताकि हम अपने डिज़ाइन को ऊपर की साइड ले सकें। अब यहाँ से ऐसे सेट करेंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ये हमारी कटिंग हो चुकी है, ये सभी डिज़ाइन ऊपर की साइड आ चुका है, देख सकती हैं। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस बॉर्डर को यहाँ पे स्टिच कर लेंगे। जब हम इसको फाइनल स्टिच करेंगे तो इस पर ये बॉर्डर अलग से लगा लेंगे। अब हम पहले बाजू की कटिंग करेंगे। तो यहाँ से हमें फोर राउंड में इसको फोल्ड करके बीच सेंटर निकाल लेना है। यहाँ से हम इसका बीच सेंटर निकाल लेंगे और ये इस वाले सेंटर को यहाँ पे अच्छी तरह मिलाते हुए इसको कट कर लेंगे। तो ये हमारा कपड़ा दोनों बराबर ही आ रहा है, अस्तर वाला फैब्रिक थोड़ा सा बढ़ के आ रहा है। तो इसको हम यहाँ पे ये जो हम इसको स्टिच करेंगे तो अंदर की साइड फोल्ड करके स्टिच करेंगे। अब यहाँ से देखिए इसको सेट करेंगे तो यहाँ हो सकता है ये डिज़ाइन हमारा नीचे की साइड आ जा आएगा। यहाँ से हमको उल्टा ही सेट करना पड़ रहा है, कपड़ा कम बचा है। तो यहाँ से ये डिज़ाइन हमें नीचे की साइड ही लेना पड़ रहा है। तो ये आगे का है, आगे हमारे पल्लू से ये ढक जाता है, तो आगे हम नीचे की साइड भी डिज़ाइन कर सकते हैं। अब ये हम गले की पट्टी को भी हमने कट कर लिया है।
तो उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में फिर किसी नए कटिंग और स्टिचिंग के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।